हेलो दोस्तों, primax channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कभी कभी जब हम कोई fridge को करते हैं तो यहाँ पे हमारी जो कैपिलरी है हम उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि वो बंद है या खुली हुई है। अब यहाँ पे हम हम यहाँ पे दोस्तों कम टाइम में इसको हम आइडेंटिफाई करना सीखेंगे आज कि किस तरीके से हम जांचते हैं कैपिलरी बंद है या खुली हुई है। और यहाँ पे हम कोई भी ऐसी चीज़ नहीं यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं जैसे कि पिन वोल हो गया ये या फिर कुछ और। तो यहाँ पे जो मैं यूज करने वाला हूँ वो इस कपलर की मदद से मैं इसको आइडेंटिफाई करने वाला हूँ। तो यहाँ पे हम किस तरीके से इसको आइडेंटिफाई करेंगे, किस तरीके से यूज करेंगे इसको, किस तरीके से हम इसको जांचेंगे कि हाँ हमारी जो कैपिलरी वो बंद है या खुली हुई है। कभी कभी होता क्या है, fridge हमारा चलता रहता है लेकिन वो कूलिंग नहीं करता है, तो कैपिलरी भी हमारी बंद होती है। तो इसको हम सबसे पहले जांचेंगे कि ये बंद तो नहीं है। तो यहाँ पे हम इस कपलर की मदद से हम इसको यूज करने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़ हम इसको यूज करेंगे यहाँ पे यहाँ पे इसको हम आप अच्छी तरीके से लगा देंगे। यहाँ पे इस तरीके से आप लगा देंगे। ये टू इन वन है। यहाँ पे आप इसमें इस पाइप में भी यूज कर सकते हैं इसको, या फिर इस पाइप में भी यूज कर सकते हैं, या थोड़ा सा इससे मोटा पाइप होता है उसमें भी हम इसको यूज कर सकते हैं। तो दोनों में हम इसको इधर भी इधर भी दोनों में लगा के हम इसको यूज करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसको यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे फ्रेंड मैंने दोनों कपलर यहाँ पे लगा दिए हैं, आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे जो है मैं इसको जहाँ पे फिल्टर लगाते हैं हम यहाँ से इसको मैंने यहाँ से कट करके यहाँ पे एक कपलर इधर लगा दिया है, एक कपलर मैंने इधर लगा दिया है। मैं इसको जांचूंगा कि जो हमारी कैपिलरी है वो कहीं से बंद तो नहीं है। तो यहाँ पे मैं इसको जांचने वाला हूँ। तो इसको यहाँ से दोनों कपलर यहाँ पे लगाने के बाद इस लाइन को, इस मीटर को मैं यहाँ पे कनेक्ट करूँगा। ये जो आपका मीटर है एक लाइन में इधर लगाऊंगा इसकी और दूसरी आपकी कैपिलरी में लगेगी। यहाँ पे फ्रेंड आप देख रहे हैं यहाँ से जो हमारा प्रेशर है वो सीधा इधर जाएगा। इधर जाने के बाद सीधा हमारा इस जो मीटर है इसमें आएगा। इसमें जाने के बाद सीधा हमारी कैपिलरी से होता हुआ सीधा हमारा इस पाइप के द्वारा बाहर निकल जाएगा। तो इसको मैं कंप्रेसर को करता हूँ स्टार्ट। यहाँ पे मैंने कंप्रेसर को जो है स्टार्ट कर दिया है और इसका जो मीटर है वो मैंने यहाँ से खोल दिया है। और यहाँ पे आप देखेंगे जो मीटर की जो सुई है वो धीरे धीरे करके ऊपर की साइड में को ये जा रही है। ये देखें आप। अगर सपोज कर लीजिए आपकी कैपिलरी बंद हो, अगर आपकी कैपिलरी जो है बंद रही तो ये जो है प्रेशर आपका बढ़ता ही रहेगा। और आपका अगर हमारी कैपिलरी खुली रही तो ढाई सौ से ऊपर ये सुई नहीं जाएगी, दो सौ डेढ़ सौ के आसपास ही हमारी जो है सुई जो है रहेगी। आप इसको कितना भी चला लीजिए, आप देखेंगे तो यहाँ से जो हमारा प्रेशर है दो सौ से ऊपर हमारा नहीं बढ़ रहा, मतलब कि हमारी जो कैपिलरी है वो खुली हुई है। यहाँ पे हमें कम टाइम में ही सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में हमें यहाँ पे पता चल चुका है कि जो हमारी कैपिलरी है वो हमारी कैपिलरी खुली हुई है। तो यहाँ पे आप देखें अच्छी तरीके से हमारी कैपिलरी खुली हुई है। तो अब हमारा जो काम रह गया है वो आगे का गैस डालें, आप कंप्रेसर चेंज करना है, आपको जो भी आपको करना है वो आप इसमें कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो हमारी कैपिलरी है वो बंद है या खुली हुई है, इस तरीके से आप। और यहाँ पे आप प्रेशर भी देख रहे हैं जो है दो सौ से और डेढ़ सौ के यहाँ पे बीच में है।
तो यहाँ पे जो प्रेशर है वो लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, कैपिलरी की मोटाई या अगर उसका सुराग जो है पतला है या मोटा है उस पर डिपेंड करता है प्रेशर। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ से हमारा प्रेशर नहीं बढ़ रहा, मतलब हमारी कैपिलरी खुली हुई है। और आप चाहें तो यहाँ पे भी आप हाथ लगा के देख सकते हैं, यहाँ पे हवा जो है हमारी आपको दिखाई देगी। तो यहाँ से भी हमारा सब कुछ यहाँ पे लाइन जो है हमारी बिल्कुल क्लियर है। आप इसमें गैस डालिए, फिल्टर चेंज कीजिए, जो भी आपको करना है, आपको आइडेंटिफाई करना है कि कैपिलरी खुली है बंद है। और ये आपको अगर कपलर चाहिए तो आप जो है इसको W W dot primax channel पर जाके इसको खरीद सकते हैं, या इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ जाके भी आप इसको आप खरीद सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिंक दे दिया। और ये दोनों हमारे इसमें काम में आ जाता है, ये कैपिलरी में भी काम में आ जाता है, ये आपका जो मोटा पाइप होता है इसमें भी आपका काम आ जाता है, सब में ये काम आ जाता है। तो इसको आपको खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके उसको खरीद सकते हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो दोस्तों लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Okay, bye bye.